नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने MISSION NEXT EXAM YouTube channel में। दोस्तों जैसा कि आपको पता ही होगा, जो आपका एग्ज़ाम है वो उनतीस नवंबर को आयोजित होगा, एच EMM operator वाला, ठीक है। और इसमें एक इन्होंने जो ऑफिशियल सिलेबस अपडेट किया था, इसमें एक नया टॉपिक जोड़ा इन्होंने, elementary knowledge of diesel engine and petrol engine, यानी diesel engine और petrol engine का प्राथमिक ज्ञान। इसमें ये इन्होंने भी मेंशन किया कि इसमें क्या क्या पूछेगा, जैसे कि फंक्शन ऑफ इंजन, इंजन के जो फंक्शन होते हैं, पार्ट्स होते हैं उसके बारे में, ब्रेकिंग सिस्टम कैसा होता है, उसका कूलिंग सिस्टम कैसा होता है, सस्पेंशन, क्लच, ब्रेक वगैरह के बारे में ये क्या है इसमें पूछेगा, तो इन्होंने मेंशन किया है। और ये जोड़ने की इसमें ज़रूरत क्यों पड़ी, ये वाला topic elementary knowledge of diesel engine petrol engine, मैंने अपनी पिछली वीडियो में जो सिलेबस वाला हमने एनालाइज किया, पुराना सिलेबस और नया सिलेबस, उसमें डिस्कस किया कि ये इन्हें जोड़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है। अगर वो वीडियो नहीं देखी आपने एनालाइज सिलेबस एनालाइज वाली, पिछला पिछला सिलेबस क्या था और अब का सिलेबस क्या है, तो वीडियो जाकर देख लीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी उस वीडियो की, ठीक है। चलिए हम क्या करेंगे अब, जा आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं, और क्या है कि इसके जो एमसीक्यू है हम टॉपिक वाइज आपको प्रोवाइड कराएंगे। जैसे फंक्शन ऑफ इंजन के बारे में एक अलग से टॉपिक हो जाएगा, ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में अलग से, कूलिंग सिस्टम के बारे में, सस्पेंशन और जो भी इसके पार्ट्स होते हैं, ठीक है, उसके बारे में हम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे, ठीक है, अलग अलग टॉपिक में, अलग अलग वीडियो में, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी होगी और सारी की सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है। तो आप क्या है कि हमारे साथ बने रहिए इस वीडियो में और लास्ट तक एग्जाम के, क्योंकि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से होने वाली है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। और इस वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा मैं आपसे कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे कमेंट में बता दीजिए कि आपकी वीडियो ये कैसी लगी, ठीक है। वो वीडियो साथ साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से क्या प्राप्त किया जाता है हीट इंजन में ताप द्वारा गैसों को फैलाकर, ठीक है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चार ऑप्शन रहे आपके सामने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। तो दोस्तों ये किया जाता है, शक्ति प्राप्त की जाती है हीट इंजन में ताप द्वारा गैसों को फैलाकर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक्सटर्नल कंबंशन इंजन का प्रकार नहीं है, ठीक है। तो कौन सा प्रकार नहीं है, आपको ये इसका आंसर बताना है। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो ये नहीं है diesel engine, ठीक है दोस्तों, diesel engine नहीं है एक्सटर्नल कंबंशन इंजन का प्रकार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इंटरनल कंबंशन इंजन का प्रकार है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आपको राइट आंसर बताना है। तो दोस्तों इसका भी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, diesel engine. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसी इंजन में ईंधन जलाने का स्थान कैसा होता है, ठीक है, आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तो ये होता है बड़ा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आईसी कब स्टार्ट होता है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तो ये तुरंत स्टार्ट हो जाता है आईसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। निम्न में से किस ईंधन का प्रयोग स्पार्क इग्निशन इंजन में किया जाता है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पेट्रोल व हवा का मिश्रण। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, सिलेंडर में ऊपरी सीमा तथा निचली सीमा क्या कहलाती है? तो बताइए क्या कहलाती है। क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, टीडीसी तथा बीडीसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस क्रिया के हिस्से का एक निश्चित क्रम में बार बार होना क्या कहलाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तो साइकिल कहलाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वे सभी इंजन जिसमें ईंधन का दहन कार्यकारी सिलेंडर के अंदर होता है कहलाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वे होते हैं आईसी इंजन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पिस्टन की किस दिशा कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होती है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए व बी दोनों, यानी कि ऊपर की तरफ और बीडीसी से टीडीसी की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा आईसी इंजन नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, गर्म वायु इंजन आईसी इंजन नहीं है। बाकी अल्कोहल इंजन, गैस इंजन और पैराफिन इंजन तीनों क्या है, ये आईसी इंजन के प्रकार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गैसों के फैलने पर पिस्टन की दिशा होती है, तो कौन सी दिशा होती है पिस्टन की? तो दोस्तों ये होती है आपका टीडीसी से बीडीसी की तरफ, तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस कारण से टू स्ट्रोक इंजन में पार्ट का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, तो चार ऑप्शन में से आपको एक राइट आंसर चुनना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और सी दोनों, यानी कि चार्ज करने के लिए और ताज़ा इंजन आने व जली गैसों को निकालने के लिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। सिलेंडर में पिस्टन के अधिकतम उच्च बिंदु को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो उसको कहते हैं हम टी डी सी। ठीक है, टी डी सी कहते हैं उसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से कौन सा बाह्य दहन इंजन नहीं है? ठीक है, तो कौन सा नहीं है आपको ये राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अल्कोहल इंजन नहीं है बाह्य दहन इंजन। ठीक है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। समय से पहले किस वाल्व का खुलना क्या कहलाता है? ठीक है, समय से पहले किसी वाल्व का खुलना क्या कहलाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वाल्व लीड कहला जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। आईसी इंजन भाप इंजन की तुलना में लाभदायक होते हैं, क्यों होते हैं? तो ये आपके ये सभी कारण हैं कि क्यों होते हैं, इसमें से एक इसका राइट आंसर होगा, तो बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, यानी कि सभी होते हैं। ओवरऑल दक्षता अधिक होती है, यांत्रिक रूप में सरल होने के कारण ठंडी अवस्था में भी स्टार्ट किए जा सकते हैं और ये अधिक संघन भी होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? डी। तो तीनों के तीनों इसमें ये लाभदायक होते हैं, आईसी इंजन भाप इंजन की तुलना में अधिक लाभदायक होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से diesel engine का कंप्रेशन प्रेशर है तो कितना है आपको ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो तीन सौ पचास से साढ़े पाँच सौ पाउंड प्रति वर्ग इंच होता है इनका कंप्रेशन प्रेशर diesel engine का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस तापमान पर डीजल ऑयल जल सकता है? तो आपको बताना है इसका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है। तीन सौ डिग्री से तीन सौ डिग्री सेल्सियस से साढ़े तीन सौ डिग्री सेल्सियस तक क्या होता है इसका तापमान होता है, डीजल ऑयल इस तापमान पर जलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty, diesel engine में कंप्रेशन के बाद कंबंशन चैम्बर का ताप निम्न में से कितना होता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। तो 600 डिग्री सेल्सियस से 800 डिग्री सेल्सियस तक इसका जो है तापमान होता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, petrol engine में ईंधन इसके द्वारा प्रज्वलित होता है, तो इनमें से किसके द्वारा प्रज्वलित होता है यानी कि जलता है, तो इसका मतलब है ए, ठीक है, स्पार्क के द्वारा जो है petrol engine में ईंधन जलता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, diesel engine में ईंधन का दहन इसके द्वारा इग्नाइट किया जाता है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दहन के लिए संपीड़ित वायु के उच्च तापमान से, ठीक है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न में से कौन सा diesel engine और petrol engine का अंतर है? तो कौन सा इनमें से अंतर होता है? तो वो होता है आपका ईंधन जलने में, ठीक है। तो इसका और टाइप से ईंधन जो है खर्च होता है, इसका petrol engine का और टाइप से जो है पेट्रोल खर्च होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दो स्ट्रोक इंजन में एक प्रक्रिया एक प्रक्रिया चक्र पूरा होता है, तो कैसे होता है इनका एक प्रक्रिया चक्र पूरा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, पिस्टन के दो स्ट्रोक अथवा क्रैंक की एक प्रक्रिया में, ठीक है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं, क्या कहता है अगला question, question number twenty five, इनलेट वाल्व निम्न में से कहाँ पर खुलता है? कहाँ पर खुलता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये खुलता है टीडीसी पर, ठीक है, टीडीसी पर खुलता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्या कहता है अगला क्वेश्चन? निम्न में से किस वाल्व का प्रयोग मिश्रण को अंदर लाने में किया जाता है? ठीक है, किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो इनलेट वाल्व में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से कितना आ, क्या होता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा कम होता है, बी, ठीक है। तो पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से कम होता है। चलिए सेम ऐसे ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने हैं, तो अच्छे तरीके से ना याद कर लीजिए और पीडीएफ अपने प्रैक्टिस के लिए टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चार स्ट्रोक इंजन में से चार स्ट्रोक इंजन में एक क्रिया चक्र पूरा होता है, तो ट्वेंटी एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पिस्टन के चार स्ट्रोक अथवा क्रैंक की दो प्रक्रिया में, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस इंजन में फ्यूल का दहन सिलेंडर के अंदर होता है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अंतर्दहन इंजन में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस इंजन में सिंगल एक्टिंग तथा डबल एक्टिंग दोनों होती है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर बी, बहिर्दहन इंजन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, किस इंजन की पावर कम होती है? कौन से इंजन की पावर कम होती है? थर्टी वन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अंतर्दहन इंजन की जो है पावर क्षमता कम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, किस इंजन में कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती? तो कौन से इंजन में कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती? तो थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अंतर्दहन इंजन में जो है वो कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस इंजन में कम पावर उत्पन्न होती है? तो थर्टी थ्री का आपका राइट आंसर हो जाएगा option A, four stroke cycle engine में जो है वो पावर कम उत्पन्न होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस इंजन की मैकेनिकल क्षमता, मैकेनिकल दक्षता अधिक होती है? तो थर्टी फोर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन की जो है वो मैकेनिक दक्षता अधिक होती है।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आईसी इंजन में चूषण, संपीड़न, शक्ति तथा निष्कासन चार प्रकार आवश्यक है। दो स्ट्रोक इंजन में ये प्रक्रिया विलुप्त रहते हैं, ठीक है। तो थर्टी फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा चूषण तथा निकास में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, चार स्ट्रोक इंजन में शक्ति उत्पन्न की जाती है। तो चार स्ट्रोक इंजन में शक्ति उत्पन्न की जाती है, तो इसका राइट आंसर थर्टी सिक्स का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, क्रैंक की दो प्रक्रिया में एक बार, ठीक है। चलिए बीस का राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स का। थर्टी सेवन देखते हैं, दो स्ट्रोक इंजन में शक्ति उत्पन्न की जा की जाती है, तो थर्टी सेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, क्रैंक के एक चक्कर में एक बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। petrol engine में संपीड़न अनुपात सामान्यतः रखा जाता है, तो कितना रखा जाता है? तो थर्टी एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाँच से दस के बीच, ठीक है, पाँच से दस के बीच जो है वो petrol engine में संपीड़न अनुपात सामान्य रखा जाता है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। कंप्रेशन रेशो बताना है हमें आपको, ठीक है। थर्टी नाइन का कंप्रेशन रेशो कितना होता है, तो इसका थर्टी नाइन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क की जगह आ रहा है ना, वहाँ पर आएगा total value upon clearance volume, ठीक है, तो बीस ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fourteen. Forty question हमारा पिस्टन के टीडीसी तक, पिस्टन के टीडीसी पर पहुँचने के बाद पिस्टन के ऊपर बचे स्थान के आयतन को क्या कहते हैं? तो फोर्टी का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्लियरेंस वैल्यू कहते हैं हम उसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्न में से कौन से वॉल्यूम वॉल्यूम पिस्टन के टीडीसी से बीडीसी के बीच चूषित गैस के वॉल्यूम के बराबर होता है? तो ये होता है दोस्तों ऑप्शन ए, स्वेप्ट वॉल्यूम के बराबर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिलेंडर के अंदरूनी व्यास कहलाता है, तो सिलेंडर के अंदरूनी व्यास कहलाता है, ये कहलाता है बोर, ठीक है, तो बीस का राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, diesel engine में संपीड़न अनुपात सामान्यतः रखा जाता है, कितना रखा जाता है? तो फोर्टी थ्री का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बारह से बाईस के बीच रखा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कार्बोरेटर का कार्य नहीं है, तो कौन सा कार्य नहीं है दोस्तों? तो ये नहीं है आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका राइट आंसर, वायु को साफ अथवा फिल्टर करना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, petrol engine में वायु ईंधन अनुपात इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका ऑप्शन बी हो जाएगा इसका राइट आंसर, कार्बोरेटर के कार्बोरेटर द्वारा ये नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number forty six, TDC से बीडीसी के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? फोर्टी सिक्स का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसको कहते हैं स्ट्रोक, ठीक है, स्ट्रोक कहते हैं टीडीसी से बीडीसी के बीच की दूरी को। नेक्स्ट है हमारा, समय के बाद इंजन वाल्व का खुलना कहलाता है। तो समय के बाद इंजन वाल्व का खुलना क्या कहलाता है? तो फोर्टी सेवन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये कहलाता है लैंग, ठीक है, लैग, सॉरी लैग कहलाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, diesel engine का कंप्रेशन रेशियो निम्नलिखित में से क्या होता है? ठीक है, diesel engine का कंप्रेशन रेशियो निम्नलिखित में से होता है। फोर्टी एट का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बारह पॉइंट एक से बाईस पॉइंट सॉरी बारह अनुपात एक से बाईस अनुपात एक तक, ठीक है, तो बीस का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में diesel engine का कंप्रेशन प्रेशर क्या होता है पौंड प्रति वर्ग इंच में? ठीक है, तो फोर्टी नाइन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो साढ़े तीन सौ से साढ़े पाँच सौ के बीच होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, इंजन का भाग है, तो कौन सा भाग है इंजन का, इनमें से आपको बताना है, cylinder, fly wheel, piston, ए व बी दोनों। तो फिफ्टीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा फिफ्टी का ऑप्शन डी, ए एवं बी यानी कि सिलेंडर और पिस्टन, ये क्या है, इंजन के भाग है। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस पचास क्वेश्चन रखते हैं। अब हम हमारी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी और आपके काम की तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट कर दीजिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और <clears throat> बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर एक नई वीडियो की नई अपडेट सबसे पहले मिल सके। और ये पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी वीडियो है, आपके काम की है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।